नहीं। कल बाबा ने सेवा की अलग अलग फील्ड्स बताए कि कैसे किन किन कैटेगरी की सेवा करनी है। और आज बाबा ने सेवा के ऊपर भी फोकस किया कि कैसे सेवा करनी है, किस तरह से सेवा करनी है। तो जिसमें बाबा ने कहा कि बच्चे चित्रों की से और चित, चित्रों की सेवा करो, चित्रों से सेवा करो और चित्रों में भी कैसे कैसे चित्र छपाने हैं। फिर बाबा ने और भी फोकस किया कि बच्चे अपना साइज फोटो, हमेशा बाबा कहते हैं ना, अपना पुरुषार्थी स्वरूप और अपना भविष्य स्वरूप दोनों की फोटो रखो। तो वो क्योंकि दोनों की फोटो रखो तो फिर फोकस कर सकते, फिर पुरुषार्थ कर सकते। अच्छा, बाबा के शब्दों में सुनेंगे। अट्ठाईस दस मीठे बच्चे, तुम इस पाठशाला में आए हो स्वर्ग के लिए पासपोर्ट लेने। आत्म अभिमानी बनो और अपना रजिस्टर में नोट करो, अपना नाम रजिस्टर में नोट करो तो स्वर्ग में आ जाएंगे। पासपोर्ट लेने आए हैं ना, तो उसके लिए आत्माभिमानी बनो और रजिस्टर में नोट करो। अच्छा, प्रश्न है, कौन सी स्मृति न रहने के कारण बच्चे बाप का रिगार्ड नहीं रखते हैं? कौन सी स्मृति नहीं रहती है तो मतलब बाबा, बाप भगवान सामने बैठा है, भगवान कह रहा है, कितना रिगार्ड होना चाहिए, लेकिन कौन सी स्मृति नहीं रहती है इसके कारण रिगार्ड नहीं रहता है? कौन सी?
आत्म अभिमानी।
ऑलमाइटी अथॉरिटी।
आत्मा परमात्मा का बच्चा है, ये भूल जाते हैं कि मैं आत्मा हूँ और परमात्मा का की संतान हूँ।
हम्म, संतान है।
ये हाँ।
अच्छा, इसको मुंह इस तरफ रखो, पूरा उस तरफ। बाबा कहते हैं कई बच्चों को यही स्मृति नहीं रहती कि जिसको सारी दुनिया पुकार रही है, याद कर रही है, वही ऊंच ते ऊंच बाप हम बच्चों की सेवा में उपस्थित हुआ है। कौन मेरे सामने है?
मतलब कोई बहुत वर्ल्ड फेमस पर्सनालिटी मुझे कुछ कह दे, एक वर्ड भी कह दे, क्या हो जाता है? वर्ल्ड फेमस पर्सनालिटी कह रही है, तो उसकी कितनी रिगार्ड होती है कि उसने मुझे कहा। तो उसका एक मैसेज भी आ जाए तो क्या लगता है ये उसका आया है। तो बाबा कहते हैं तो ये वही ऊंचते ऊंच बाप हम बच्चों की सेवा में उपस्थित है। यह निश्चय नंबरवार है। जितना जिसको निश्चय है उतना रिगार्ड रखते हैं, जितना निश्चय उतना रिगार्ड है। गीत है जो पिया के साथ है। ओम शांति। सब बच्चे ज्ञान सागर के साथ तो है ही, इतने सब बच्चे एक जगह तो रह नहीं सकते। ये गीत के आगे की लाइन कहाँ क्या है? प्रेम भाई, प्रेम भाई नहीं आए? हम्म, उसके लिए बरसात है, फिर और भी है इसका। तो बाबा कहते हैं सब बच्चे ज्ञान सागर के साथ तो है ही, इतने सब बच्चे एक जगह तो रह नहीं सकते। भल जो साथ है वह नजदीक में डायरेक्ट ज्ञान सुनते हैं, और जो दूर है उन्हों को देरी से मिलता है। परंतु ऐसे नहीं कि साथ वाले जास्ती उन्नति को पाते हैं और दूर वाले कम उन्नति को पाते हैं। नहीं, प्रैक्टिकल देखा जाता है, जो दूर है वह जास्ती पढ़ते हैं, हम्म, मतलब पर्टिकुलरली जिनको मिलता नहीं है वो जास्ती पढ़ते हैं और उन्नति को पाते हैं। इतना जरूर है बेहद का बाप यहाँ है। ब्राह्मण बच्चों में भी नंबरवार है। बच्चों को दैवी गुण भी धारण करने हैं। कोई कोई बच्चों से बड़ी बड़ी गफलत होती है। समझते भी है बेहद का बाप जिसको सारी सृष्टि याद करती है वह हमारी सेवा में उपस्थित है। ये फीलिंग है बेहद का बाप जिसको पूरी दुनिया याद कर रही है वो मेरे सामने है, ये फीलिंग है। तो और हमको ऊंच ते ऊंच बनाने का मार्ग बताते हैं, बहुत प्यार से समझाते हैं, तो फिर भी इतना रिगार्ड देते नहीं है। बाबा कितना प्यार से समझाते हैं, कितना प्यार है बाबा के, तो फिर भी रिगार्ड नहीं देते हैं। क्यों रिगार्ड नहीं देते जब इतना प्यार है? कहते हैं प्यार तो है, प्यार और रिस्पेक्ट साथ साथ जाता है या प्यार और रिस्पेक्ट हो जरूरी नहीं कि है या नहीं है। देखो बाबा से प्यार सबका है, रिस्पेक्ट किसे कहेंगे? प्यार को निभाना उसको रिस्पेक्ट कहेंगे। बाकी प्यार करना ठीक है, इसलिए कहते हैं ना प्यार करना और प्यार निभाना। तो रिस्पेक्ट इसलिए नंबर वार हो जाता है। प्यार है और वो भी खाली कुर्बानी नहीं ना, सिर्फ एक बार समर्पित हो गई यही तो प्यार नहीं है ना। ये कोई भी बात में, या एक बात को एग्री कर लिया, बुद्धि से सरेंडर हो गई, इसी को ये प्यार नहीं कहते ना। निभाना, इसलिए उसको निभाना का ईच एंड एवरी बात में उसको निभाना। तो बाबा कहते हैं बहुत प्यार से समझाते फिर भी इतना रिगार्ड नहीं रखते। बांधे लिया कितनी मार खाती है, तड़फती है, फिर भी याद में रह अच्छा उठा लेती है, पद भी ऊंच बन जाता है। बाबा सबके लिए नहीं कहते, कितनी वो तड़फती है। स्टोरी सुनना है कि लास्ट में सुनना है बांदेली की? हम्म। वो था सुंदरी बहन जो मैं कल बता रही थी। आ, इनका आ, जो यज्ञ के शुरुआत में मम्मा और सुंदरी बहन, मतलब मम्मा के साथ की उनका पुरुषार्थ था, मम्मा की लेवल का बहुत, मतलब दो वो थे साथ इस तरह जो बच्चों को देखभाल करते थे। बहुत जबरदस्त लगन, बाबा के लिए रिगार्ड, जैसे मम्मा, तो बाबा उन दोनों को रखते थे, राइट हैंड बाबा की। पर बांध मतलब फिर उसकी मदर ने एक बार चंद्रमणि दादी को बोला कि बाबा इसको आ, मतलब उसको बोला कि इसको एक बार भिजवा दो सिर्फ एक हफ्ते के लिए और फिर हम वापस भेज देंगे। तो फिर चंद्रमणि दादी ने बाबा को बोला कि बाबा ऐसे ऐसे कह रहे हैं तो भिजवा दो। बोला बाबा ने कहा, बोला माँ की तुम तुम जवाबदार हो? बोला हाँ बाबा, माँ की इतनी दिल है वो तो भिजवाएगी, वो थोड़ी रखेगी, मेरी जवाबदारी है। बाबा ने फिर पूछा बच्चे तुम जवाबदार हो? बोला हाँ बाबा मैं जवाबदार हूँ। और फिर बाद में भेज दिया, वहाँ गई और फिर उसकी मामा उसको अंदर मतलब घर में रखा। मामा उसको बहुत पूरा कंट्रोल किया, उसको कहीं जाने नहीं देना, चेन पे रखा, मतलब बांध दिया यहाँ तक इतना चेन कि बाथरूम में जाए तो भी चेन, चेन से जाना, कुछ भी मतलब और वो रोए रोए सारा समय, मुझे एक बार बाबा से मिला दो, एक बार, लेकिन माने ही नहीं। अच्छा, फिर बाबा को वहाँ बहुत फील होता था कि मेरी बच्ची मुझे बहुत याद तड़फ रही है, बच्ची तुम जाओ। अब उसने जिम्मेवारी ली थी बाबा को कहा। अब दादी कहती मैं मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था मैं किसको कह रही हूँ कि तुम जवाबदार, मैं जवाबदार रहूंगी, भगवान ऑलमाइटी अथॉरिटी। तो फिर बोला हाँ मैं बाबा मैं तो जवाबदार हूँ। तो गए वो टोली लेके, टोली मतलब एक टीम लेके, ब्रज शांता दादी और वो दो तीन। तो उस वो तो फिर वहाँ वो उन्होंने ऐसे लड़के लड़कियां खड़ी खड़ी करी कर दिया, मतलब उनके बंगलों के बाहर, घर के बाहर की जो उसको उनको मतलब डराए किए, आने ही नहीं दे। अब इसको अंदर से वाइब्रेशन आ रहा है कि ये बहनें आ गई, मुझे एक बार इनसे मिलना है, बाबा से मिलना है, बाबा से, वो आने ही नहीं दे। फिर उन्होंने सोचा कि ये ना इन लोग यहाँ इन लोग इसको परेशान करेंगे, इसको बॉम्बे ले जाओ। बॉम्बे ले गए। अब बॉम्बे में भी पुष्प शांता दादी और वो सब थे उस समय, तो बॉम्बे ले गए। फिर उसको वहाँ, फिर बाद में बीमार पड़ गई वो, तो पर और वो बार बार रोती रहे, कहे बा मुझे एक बार बाबा से मिला दो, एक बार। लेकिन तकलीफ बहुत दी किसी भी तरह से, और फाइनली आत्मा शरीर छोड़ दी। अब उसके बाद बाद में बाबा को बॉम्बे आना हुआ। बाबा एक बार इलाज के लिए बॉम्बे आए थे। तो जब आए बाबा बॉम्बे तो पूरा इलाज हुआ, फिर बाद रेस्ट करना था, डॉक्टर ने बोला थोड़ा रेस्ट करो। तो बाबा ने बोला कि बच्ची, चंद्रमणि दादी को बोला पुणे में बाबा रेस्ट करेगा, बाबा के लिए कोई मकान देखो। दादी गई मकान देखने पूरा, तो फाइनली कई मतलब ये मैं तो गॉड फादर के लिए मकान, बाबा बहुत अच्छा मकान देखेंगे, बस एक ही नशा, दादी को तो एक ही नशा था गॉड फादर के लिए। तो फाइनली कई कितने देखे, लग अच्छे लगे नहीं, फिर एक मिला, बोला लास्ट में ऐसे वो जा रहे थे रास्ते में गाड़ी आई, तो मतलब जैसे उनको प्रेरणा हुई कि हाथ ऊंचा करो, तो उसने ऐसे ऑटोमेटिक ऊंचा किया, वो गाड़ी रुक गई। बोला क्या? बोला मुझे गॉड फादर के लिए मकान चाहिए, आपके पास है? बोला अच्छा चाहिए, हाँ लेके गई। बोला तो वो तो पूरा एक पैलेस <laughs> जिसमें गरम ठंडे फाउंटेन वो सब बहुत पसंद आया। फिर वहाँ बाबा को बुलाया और फिर बाबा रेस्ट करने रह गए वहाँ। तो जब बाबा वहाँ थे तब पुणे में वो सुंदरी बहन की माता माँ बाबा से मिलने आई। वो जैसी पहुंची वहां बैठी, उसको बाबा धर्मराज के रूप में देखे पूरा, बहुत और बहुत डर गई। और फिर तो बहुत रोई कि बाबा को बहुत माफी मांगी।
बाबा मुझे माफ कर दो। ये बोला, बाबा ने कहा जो ड्रामा में है, बाबा सीरियस थे, मतलब सीरियस इन द सेंस जो ड्रामा में नोंद है वो तो होगा, वो तो है ही और होगा ही, बस इतना बाबा ने कहा। उसने कहा बाबा कि वो बच्ची ना हमारी रही ना आपकी रही, मतलब लौकिक से भी गई या लौकिक से भी गई। और फिर बाबा को बोला बच बाबा जब से वो बच्ची गई तब से पूरा धन जीरो पे, कितने रिच थे, बोला धन तन मन धन सब जीरो पे आ गया, पूरा एकदम गरीब बन गए वो। तो ये होते बांधे लिया। ऐसे बाबा के कई ऐसे भी और भी इंसिडेंट्स हैं। तो बाबा कहते हैं ना, बांधी लिया कितनी मार खाती है, तड़फती है, फिर भी याद मेरे अच्छा उठा लेती है, पदवी ऊंच बन जाता है। बाबा सबके लिए नहीं कहते, मतलब सब लोग ऐसे नहीं करते, कोई ऐसे होते हैं। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार तो है ही, बाप बच्चों को सावधान करते हैं, सब तो एक जैसे हो न सके। बांधेली आदि बाहर में रहकर भी बड़ी कमाई करती है। यह गीत तो भक्ति मार्ग वालों का भी बना का बना हुआ है, परंतु तुम्हारे लिए अर्थ करने जैसा भी है। कौन सा गीत? जो पिया के साथ है उसके लिए बरसात है ये। परंतु वह क्या जाने पिया कौन है, किसका पिया है। आत्मा खुद को ही नहीं जानती तो बाप को कैसे जाने। है तो आत्मा ना, मैं क्या हूँ, कहाँ से आऊँ आई हूँ, ये पता भी नहीं है। सब है देह अभिमानी, आत्मा अभिमानी कोई है नहीं। अगर आत्म अभिमानी बने तो आत्मा को अपने बाप का भी पता हो। देह अभिमानी होने के कारण न आत्मा को न परमपिता परमात्मा को जानते। जो आइडेंटिटी है उसके कनेक्टेड पर्सनल रिलेशंस तो याद होता है ना। जैसे ही हम कहेंगे बहू, डॉटर इन लॉ कहती क्या याद आएगा, मतलब सारे कनेक्टेड, जो मेरी सास कौन है, ससुर कौन है। तो आत्मा कहते ही फिर आत्मा का फादर याद आएगा ना। फिर अगर आत्मा नहीं कहो तो आत्मा का फादर कैसे याद आएगा? इसलिए फादर को नहीं जानते। तो आत्माभिमानी कोई है नहीं। अगर आत्माभिमानी बने तो आत्मा को अपने बाप का तो पता हो। देह अभिमानी होने के कारण न आत्मा को न परमपिता परमात्मा को जानते हैं। यहाँ तो तुम बच्चों को बाप बैठ सम्मुख समझाते, ये बेहद का स्कूल है, एक ही एम ऑब्जेक्ट है, स्वर्ग की बादशाही प्राप्त करना।
स्वर्ग में भी बहुत पद है, कोई राजा रानी, कोई प्रजा। बाप कहते मैं आया हूँ तुमको फिर से डबल सिरताज बनाने हैं। सब तो डबल सिरताज बन न सके। जो अच्छी रीति पढ़ते हैं वह अपने अंदर में समझते हम यह बन सकते हैं। सरेंडर भी है, निश्चय भी है। सब समझते इनसे कोई ऐसा छीछी काम नहीं होता है। कोई कोई में तो बहुत अवगुण होते हैं, वह थोड़ी समझेंगे कि हम कोई इतना ऊंच पद पाएंगे, इसलिए पुरुषार्थ ही नहीं करते। <laughs> कई ऐसे बाबा के बच्चे भी है, ठीक है ना, दास दासी बन जाएंगे, क्या हो गया, सतयुग में तो आ ही जाएंगे, ऐसे ही है। तो बाबा कहते हैं को, तो थोड़ी समझेंगे कि हमको इतना ऊंच पद पाएंगे, इसलिए फिर पुरुषार्थ ही नहीं करते। तो क्या कर रहे हैं, अपना लेवल निश्चित कर रहे हैं ना, खुद ही अपना डिसाइड कर रहे हैं, मैं तो ऐसा बन ही नहीं सकता हूँ। भगवान कह रहा है बच्चे भी समय है। उस दिन था ना मुरली में दो हफ्ते पहले कि बेशक लेट आए हो, लेकिन फिर भी बाबा थोड़े समय में सारा मार्जिन है, पूरा कवर अप करना और बाबा का साथ है। इतना ऐसा पुरुषार्थ करना पड़ा जो बांधेलियों को करना था पहले। आज आज अगर कोई बांधेली भी है तो इस लेवल का कोई है पुरुषार्थ? कोई सोचते हैं ना मुझे अलाउ नहीं करते या ऐसा है, इस लेवल का है किसी का? कोई है हाथ उठाए कि इस लेवल का मेरे पास ये बॉन्डेज है, बंधन है? नहीं है ना कोई भी। लेकिन पुरुषार्थ करने वाला कर सकता है ना।
दीदी एक बहन तो है, आपको पता है।
नहीं नहीं, इस लेवल, मैं लेवल की बात कर रही हूँ, लेवल इसका।
आज के युग में उतना करना भी बहुत बड़ी बात है, वेरी इंस्पायरिंग।
हम्म मतलब ये जो जो भी है वो तो आज का या आखिर तो फीलिंग्स तो है ना। ऐसा तो नहीं कि आज के मनुष्य की फीलिंग्स मतलब शरीर अलग है, मन अलग है। तो कोई भी लेवल का बाबा कह रहे हैं देखो, इसलिए पुरुषार्थ ही नहीं करते। बाप से पूछे कि मैं ये बन सकता हूँ तो बाबा झट बताएंगे। अपने को देखेंगे तो झट समझेंगे बरोबर मैं ऊंच पद नहीं पा सकता हूँ। लक्षण भी तो चाहिए ना। सतयुग त्रेता में तो ऐसी कोई बातें होती नहीं, वहां है प्रारब्ध। बाद में जो राजाएं होते हैं वो भी प्रजा को बहुत प्यार करते हैं। ये तो माता पिता है, ये भी तुम बच्चे ही जानते हो। ये तो बेहद का बाप है, ये सारी दुनिया को रजिस्टर करने वाला है। तुम भी रजिस्टर करते हो, पासपोर्ट दे रहे हैं। कौन सा? स्वर्ग का मालिक बनने के लिए यहाँ से तुमको पासपोर्ट मिलता है। पासपोर्ट भी स्वर्ग के मालिक वाला पासपोर्ट।
इस्कॉन वाले यही देते हैं पासपोर्ट अगर जन्म कृष्ण जी के जन्म।
हमको मुफ्त के बंदे वो करने के लिए कोई चढ़ाने के लिए पासपोर्ट पासपोर्ट देते हैं पासपोर्ट
अच्छा, वो लिखा होता है पासपोर्ट। उनको पूछो ना फिर स्वर्ग किसको कहते हैं, तो नहीं उनको पूछो स्वर्ग किसको कहते हैं। <laughs> हम्म, नहीं पर उनके हिसाब से तो स्वर्ग क्या है, हमारे हिसाब से तो श्री कृष्ण स्वर्ग, स्वर्ग की डेफिनेशन भी तो डिफरेंट है। उनके हिसाब से तो देवता या असुर वाला स्वर्ग है, वो तो हमको चाहिए नहीं। <laughs> उनको बोलो पासपोर्ट दे रहे हैं, स्वर्ग का मालिक बनने के लिए यहाँ से तुमको पासपोर्ट मिलता है। बाबा ने कहा था क्या करो, सबका फोटो होना चाहिए जो वैकुंठ के लायक है, क्योंकि तुम मनुष्य से देवता बनते हो। बाजू में ताज व तख्त वाला फोटो हो, हम ये बन रहे हैं। प्रदर्शनी आदि में भी ये सैंपल रखना चाहिए, ये है ही राजयोग। समझो बैरिस्टर बनते हैं तो वो एक तरफ ऑर्डिनरी ड्रेस में हो, एक तरफ बैरिस्टर ड्रेस। वैसे एक तरफ तुम साधारण अभी कलयुगी संगम युगी बॉडी, एक तरफ डबल सिरताज। तुम्हारा एक चित्र है ना, कई बार कितनी बार बाबा ने रिमाइंड किया है, कईयों ने बनाया है ना। तुम्हारा एक चित्र है जिसमें पूछते हो क्या बनना चाहते हो, या बैरिस्टर आदि बनना है या राजाओं का राजा बनना है। ऐसे चित्र होने चाहिए। बैरिस्टर वो क्या होता था पहले प्रदर्शनी में ऐसे चित्र होता था, आ, मतलब जैसे वो चित्र है फिर उसमें एक बटन होता था कि तुम क्या बनना चाहते हो इसमें से, वो कोई तो बैरिस्टर डॉक्टर ये, तो वो बटन दबाओ, तो वो बटन जब दबाए लक्ष्मी नारायण श्री कृष्ण, तो फिर अगर ये बनना चाहते हो तो फिर तुमको क्या करना है। <laughs> आजकल वो नहीं है, आजकल प्रदर्शनी कहाँ होती है, ऐसे होता था। ये बाबा ने कहा ना कि तुम्हारा एक ऐसा चित्र है, तो तो ऐसे चित्र होने चाहिए। बैरिस्टर जज आदि तो यहाँ के है, तुमको राजाओं का राजा, राजाओं का राजा बनना चाहते हो, ऐसे लिखा होता था। क्योंकि लक्ष्मी नारायण तो वो समझेंगे नहीं ना, वो तो भगवान समझते, राजाओं का राजा बनना हो। तो एम ऑब्जेक्ट सामने है, हम ये बन रहे हैं, समझाना कितना अच्छा है। चित्र भी बड़े अच्छे हो, फुल साइज के। वो बैरिस्ट्री पढ़ते हैं तो योग बैरिस्टर से है, बैरिस्टर ही बनते हैं। इनका योग परमपिता परमात्मा से है तो डबल सिरताज बनते हैं। अब आप समझाते हैं बच्चों को एक्ट में लाना आना चाहिए। लक्ष्मी नारायण के चित्र पर समझाना तो बहुत सहज होगा, हम यह बन रहे हैं तो तुम्हारे लिए जरूर नई दुनिया चाहिए। नरक के बाद फिर है स्वर्ग, अगर ये बन रहे तो। अभी यह है पुरुषोत्तम संगम युग। यह पढ़ाई कितना उच्च बनाने वाली है, इसमें पैसे आदि की तो दरकार ही नहीं है।
पढ़ाई का शौक होना चाहिए। एक आदमी बहुत गरीब था, पढ़ने के लिए पैसे नहीं थे, फिर पढ़ते पढ़ते मेहनत करके इतना साहूकार हो गया जो क्वीन विक्टोरिया का मिनिस्टर बन गया। उसके रूल ने बाबा को देखो अपने समय के सारे याद है। मुझे लगता है कुछ विलियम नाम का था, अब एग्जैक्ट नहीं पता, किसी को पता हो तो। विलियम वो मिनिस्टर बन गया उसके रूल में, प्राइम मिनिस्टर भी बन गया। रैक्स टू रिचेस स्टोरी थी उनकी। तुम भी अभी कितने गरीब हो, बाबा कितना ऊंच पढ़ाते हैं। इसमें सिर्फ बुद्धि से बाप को याद करना है, बत्ती आदि जगाने की भी दरकार नहीं है। कहाँ भी बैठो याद करो, परंतु माया ऐसी है जो बाप की याद भुला देती है, याद में ही विघ्न पड़ते हैं। यह तो युद्ध है ना, आत्मा पवित्र बनती है बाप को याद करने से। माया पढ़ाई में माया कुछ नहीं करती, पढ़ाई से याद का नशा ऊंच है, इसलिए प्राचीन योग गाया हुआ है। योग और ज्ञान कहा जाता है ना, योग के लिए ज्ञान मिलता है कि ऐसे ऐसे याद करो, और फिर सृष्टि चक्र का भी ज्ञान है। रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत को और कोई नहीं जानते। भारत का प्राचीन योग सिखलाते हैं। प्राचीन तो कहा जाता है, प्राचीन एंशियंट, एंशियंट किसे कहेंगे?
सबसे पुराना जो होता है।
नहीं वो तो है, तो हमारे यहाँ एंशियंट क्या है?
दीदी आदि सनातन देवी देवता धर्म।
हम्म, मतलब ये स्वर्ग हमारा सबसे एंशियंट क्या है? एंशियंट मतलब एकदम ओरिजिनल, फर्स्ट एंशियंट उसे कहेंगे। तो प्राचीन तो कहा जाता है नई दुनिया को, उनको फिर लाखों वर्ष दे दिए। ओल्ड की बात है ना, एंशियंट पीछे जाओ फर्स्ट, तो मोस्ट एंशियंट ये नई दुनिया है। कितना एक्यूरेट है। कल्प की आयु भी अनेक प्रकार की बता दी, ओल्डेस्ट नई दुनिया और न्यूएस्ट, ओल्डेस्ट और नई दुनिया। <laughs> ये हमारा एंशियंट है। तो कल्प की आयु भी अनेक प्रकार की बताते, कोई क्या कहते, कोई क्या क्या कहते। यहाँ तुमको एक ही बाप पढ़ा रहे हैं, तुम बाहर में भी जाएंगे तुमको चित्र मिलेंगे। यह तो व्यापारी है ना, बाबा कहते हैं। अब देखो सुनो, जिसको प्रिंटिंग की सेवा करनी है बाबा की, बाबा कहते हैं कपड़े पर छप सकते हैं चित्रों को। उन दिनों कहाँ इतना वो था रेगजीन पे जो आज हम लोग वो करते हैं, वो वो सारी जो क्या बोल फ्लैक्स पे करते हैं।
फ्लैक्स पर।
तो बाबा कहते कपड़े पर छप सकते हैं। अगर किसके पास बड़ी स्क्रीन प्रेस न हो <laughs> तो आधा आधा कर दे।
आधा छाप, छापे, फिर जॉइंट ऐसा कर लेते जो पता भी नहीं पड़ता है। स्क्रीन प्रेस होती थी ना पहले तो। बेहद का बाप बड़ी सरकार कहते हैं, बड़ी सरकार, हाईएस्ट गवर्नमेंट, ट्रंप से भी आगे की गवर्नमेंट है ये। क्या कहता है? कोई छपा कर दिखाए तो मैं उनका नाम बाला करूंगा। <laughs> भाई कोई ये वाली सेवा ले। दो सेवा बाबा कई बार कहते हैं, एक तो ये छपाने की सेवा और दूसरी थी बाबा कहते हैं ये सेवा जो करेगा उसको बहुत, क्योंकि बहुतों को मैसेज मिलेगा तो उसको
शिवरात्रि की शिवरात्रि की छुट्टी करवाऊंगा।
नहीं नहीं वो मटेरियल में,
अच्छा।
अखबार में।
वो बांट बांटने।
ऑडियो की, टेप रिकॉर्ड की सेवा के लिए बाबा बहुत कहते थे कि ये जो टेप रिकॉर्ड की सेवा, क्योंकि कितनों को उसका फायदा मिलता है, तो कितना फायदा होगा। तो कोई छपा कर दिखाए तो मैं उनका नाम बाला करूंगा। यह चित्र कपड़े पर छपाए <laughs> कोई विलायत ले जाए तो, अगर ये वाले चित्र बाबा को देखो, चित्रों का कितना नशा था, चित्र होने चाहिए बाबा के चित्र सारे घर में। तो एक एक तुम तो तुमको एक एक चित्र का कोई पांच दस हजार भी दे देवे, पैसे तो वहां ढेर है, मतलब इतना वैल्यूबल, वैल्यू की बात कर रहे बाबा, कितने सुंदर ऐसे चित्र है, हमारे जैसा स्वर्ग का चित्र नहीं, कितना ब्यूटीफुल है। ये रशिया वालों ने किया ना ये पूरा स्वर्ग के कनेक्शन में जितने भी मेजोरिटी वीडियोस, और आपने देखा ही होगा, आपके पास सबके पास किताब है वो, क्या बोलते हैं उसको, पैराडाइज, हाँ, तो वो सब रशिया वालों ने किया उन लोगों ने। और उन्होंने, मैंने बताया था या कभी बताएंगे यहाँ, वो एक एक जो उनके कमरे है, एक एक कमरे में एक एक चित्र है। तो अगर सृष्टि चक्र है तो वो एक कमरा, बहुत बड़ी जगह है पीटर्सबर्ग में। तो सृष्टि चक्र तो सिर्फ सृष्टि चक्र, फिर गोल्डन एज है तो गोल्डन एज का एक कमरा है, ऐसा वाला है। और वो हाथ से कारीगरी की हुई है, वो दिखाया था ना आप लोगों को। हाँ, वो फीचर्स भी वैसी ही है, वैसे है। और उनके नीचे वर्कशॉप होती, मैंने कहा ये सब करते कहाँ है इन लोग ने बताया कि भाई नीचे हमारी पूरी वर्क, सब भाई बहन बहुत समर्पित, सरेंडर बुद्धि वैसे करते हैं। तो बाबा ने कहा है, तो ये तो ऐसी फर्स्ट क्लास चीज है, कहेंगे सच्चा ज्ञान तो इनमें ही है और कोई के पास तो है ही नहीं। विलायत में देखो कितनी वैल्यू है ये सब चीजों की, चित्रों की।
तो किसको पता ही नहीं, फिर समझाने वाला भी अभी चित्रों का विलायत में ले जाए ऐसे चित्र है, बाबा कहते फिर समझाने वाला भी इंग्लिश में होशियार चाहिए, इंग्लिश तो सब जानते हैं। <laughs> कितनी डिटेलिंग बातें बाबा कहते समझाने वाला वो तो अंडरस्टूड है ना, इंग्लिश में चाहिए, लेकिन बाबा मेंशन करते हैं उन को भी तो संदेश देना है ना। वही विनाश अर्थ निमित्त बने हुए हैं ड्रामा अनुसार। हृदय पुष्पा दादी का हम लोगों ने सुना ना, कर्नाटक जोन आपने देखा ना, वो एक जोन था जो ऐसे चार जोन है कर्नाटक के, कितने सारे सेंटर्स होंगे, हाँ, ढाई सौ तो एक जोन के सेंटर है। तो ऐसे करके बहुत बड़ा जोन उसकी सेवा के निमित्त बना। तो दादी सिर्फ दो ही तीन वर्ड होता था दादी को इंग्लिश का, I am a soul, you are a soul, our father is supreme soul, <laughs> बस। और योग, योग की दृष्टि हृदय पुष्पा दादी निकाले। फिर ऐसे सब इंग्लिश वालों को निकाला, आशा दीदी, करुणा भाई, मृत्युंजय भाई, मीराबेन मलेशिया, उनके निकले हुए हैं सब। तो इंग्लिश तो सब जानते हैं। इसी तरह ये है बाबा, देखो नशा इंग्लिश जरूरी नहीं जानते हैं, कई बहनें आजकल मतलब होती है तो थोड़ा वो एक अपने आप को इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स फील करती है सेवा में, जब भाई हम लोग तो इंग्लिश जानते नहीं है। पर दादिया क्या था, योग का बल था। गुलजार दादी अकेली फर्स्ट टाइम गई थी वहां विदेश, तो सब जगह जाती थी, नो इंग्लिश बोल देती थी, नो इंग्लिश। <laughs> वो उनको ऑटोमेटिक ही सब हेल्प कर देते थे। जानकी दादी इंग्लिश नहीं जानती है, 137 कंट्रीज में सेवाएं की है। क्या था दादियों का निश्चय, विश्वास, बाबा ने भेजा है मुझे। तो बाबा कहते हैं तो इंग्लिश सब जानते हैं, वही वही विनाश अर्थ तो बाबा कहते हैं उन्हों को भी संदेश तो देना है ना, वही विनाश अर्थ निमित्त बने हुए हैं ड्रामा अनुसार बाबा ने बताया है। उन्हों के पास बॉम्ब्स आदि ऐसे है जो दोनों अगर आपस में मिल जाए तो सारे विश्व के मालिक बन सकते हैं, परंतु ये ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है जो तुम योग बल से विश्व की बादशाही लेते हो, हथियार आदि से विश्व के मालिक बन न सके, वह है साइंस, तुम्हारी है साइलेंस। सिर्फ बाप को और चक्र को याद करो, आप समान बनाओ। तुम बच्चे योग बल से विश्व की बादशाही ले रहे हो, वह आपस में लड़ेगी भी जरूर। देखो उनको, उनकी लड़ाई भी जरूरी है।
क्यों लड़ाई? तीसरे को मक्खन मिलने के लिए दो की लड़ाई भी तो जरूरी है, तभी तो तीसरे को मिलेगा, नहीं तो अभी जो करंट है वही रहेगा। माखन बीच में तुमको मिलना है। कृष्ण के मुख में माखन का गोला दिखाते हैं। कहावत भी है, दो आपस में लड़े, बीच में माखन तीसरा खा गया। है भी ऐसे, सारे विश्व की राजाई का माखन तुमको मिलता है, तो तुमको कितनी खुशी होनी चाहिए। विश्व की राजाई, सोचो उस बात का तो क्या आ, मतलब क्या भरपूरता के लिए बाबा हमें प्रिपेयर कर रहा है। तो बाबा कहते हैं अगर तो तुमको कितनी खुशी होनी चाहिए। खुशी में क्या वर्ड्स निकलेंगे? वाह बाबा आपकी तो कमाल है, नॉलेज तो आपकी है, बड़ी अच्छी समझानी है। आदि सनातन देवी देवता धर्म वालों ने विश्व की बादशाही कैसे प्राप्त की, ये किसको ख्याल में भी नहीं होगा। उस समय और कोई खंड ही नहीं होता है वहां उस समय। बाप कहते मैं विश्व का मालिक नहीं बनता हूं, तुमको बनाता हूं। तुम पढ़ाई से विश्व के मालिक बनते हो। मैं परमात्मा तो हुई अशरीरी, तुम सबको शरीर है, देहधारी है। ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी सूक्ष्म शरीर है। जैसे तुम आत्मा हो वैसे मैं भी परमात्मा हूँ। मेरा जन्म दिव्य और अलौकिक है, और कोई भी ऐसे जन्म नहीं लेते हैं। यह मुकर्रर है, यह सब ड्रामा में नोंद है। कोई अभी मर जाते हैं, यह भी ड्रामा में नोंद है। ड्रामा की समझानी कितनी मिलती है, समझेंगे नंबरवार। कोई तो डल बुद्धि होते हैं, तीन ग्रेड्स होती है। पिछाड़ी की ग्रेड वाले को डल कहा जाता है। खुद भी समझते हैं, समझते हो ना कि ये फर्स्ट ग्रेड में है, ये सेकंड में है। प्रजा में भी ऐसे ही है। देखो पढ़ाई प्रजा में भी फर्स्ट ग्रेड प्रजा और फिर सेकंड ग्रेड प्रजा, फिर थर्ड ग्रेड प्रजा। फर्स्ट ग्रेड प्रजा हम्म जिनका कनेक्शन राज
जो रॉयल फैमिली के कनेक्शन में आने।
हम्म रॉयल फैमिली से कनेक्ट, राजाओं के साथ कनेक्शन है।
हाँ, साहूकार प्रजा भी।
तो बाबा कहते हैं वो तो सेकंड ग्रेड है। पिछाड़ी के ग्रेड वाले को डल कहा जाता है। पढ़ाई तो एक ही है, बच्चे जानते हैं, पढ़कर हम सब डबल सिरताज बनेंगे। हम डबल यहाँ अच्छे, हम डबल सिरताज थे, फिर सिंगल ताज, और अब अब तो नो ताज नो ताज, नो बाल, ऐसा ही हो गया। बच्चे जानते हैं जैसा कर्म वैसा फल मिलता है। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे। अब देखो, सतयुग में ऐसे कहेंगे, कितना बड़ा वोकैबुलरी है ये वाला, चाहे वो अज्ञान काल में भी होता है, ये कर्म ऐसे किया है, मतलब नॉर्मली निकल ही जाता है, चाहे उसकी गहराई नहीं पता है कि कैसे हुआ है, पर बाबा कहते हैं सतयुग में ये वोकैबुलरी होगी नहीं। कौन कौन सी वोकैबुलरी सतयुग में नहीं होगी, नोट करते जाओ। गोल्डन एज डे आएगा ना, ये वाले शब्द नहीं होंगे कि जैसा कर्म वैसा फल। यह कर्म भोग है ना, यहाँ अच्छे कर्म करेंगे तो एक जन्म के लिए अच्छा फल मिलेगा। कोई ऐसे कर्म करते हैं तो जन्म से ही रोगी होते हैं, ये भी कर्म भोग है ना। बच्चों को कर्म अकर्म विकर्म का भी समझाया है। यहाँ जैसे करते हैं तो उसका अच्छा व बुरा फल पाते हैं। कोई साहूकार बनते हैं तो जरूर अच्छे कर्म किए होंगे। अभी तुम जन्म जन्मांतर की प्रारब्ध बनाते हो। देखो वो तो एक जन्म का होता है प्रारब्ध, इतना चल भी नहीं सकता है उनका प्रारब्ध। वैसे भी क्यों नहीं चल सकता? क्योंकि इतनी गहराई नहीं है कर्मों की श्रेष्ठता में जो इतने जन्मों का फल फल चले। तो बाबा कहते हैं कि यहाँ अनेक, तो बाबा कहते हैं तो वहां जो, क्योंकि हम तो इतना सूक्ष्म पुरुषार्थ कर रहे हैं ना संकल्प में भी। अब कैसे संकल्प नहीं, आज का एफर्ट सुनना, कौन से संकल्प नहीं आना चाहिए, वो भी कर्मों का हिसाब किताब है। तो बाबा कहते बच्चों को कर्म अकर्म, हम्म, तो कोई ऐसा कर्म करते तो जन्म से ही रोगी बनते हैं। वहां श्रेष्ठ कर्म होंगे, मतलब दुनिया में अगर श्रेष्ठ कर्म होते हैं, लेकिन संकल्पों में तो श्रेष्ठता नहीं होती है, उतनी होती है संकल्पों में श्रेष्ठता नहीं होती है। इसलिए यहाँ के कर्मों का जन्म जन्मांतर का फल मिलता है, वो एक जन्म का मिलेगा। कोई साहूकार बनते तो जरूर अच्छे कर्म किए होंगे। अभी तुम जन्म जन्मांतर की प्रारब्ध पाते हो। गरीब साहूकार का फर्क तो वहां रहता ही नहीं, वहां रहता है ना अभी के पुरुषार्थ अनुसार। वह प्रारब्ध है अविनाशी 21 जन्मों के लिए।
यहाँ मिलता है अल्पकाल का, कर्म तो चलता है ना। ये कर्म क्षेत्र है, सतयुग है स्वर्ग का कर्म क्षेत्र है। <laughs> सतयुग है स्वर्ग का कर्म क्षेत्र, वहां विकर्म होता ही नहीं। ये सब बातें बुद्धि में धारण करनी है। कोई विरले है जो सदैव पॉइंट्स, कोई विरले है, कौन से? हाँ, जो सदैव पॉइंट्स लिखते रहते हैं।
जो मुरली के पॉइंट्स
भाई कौन है ऐसे विरले यहाँ? नोटबुक पेन है सबके पास? हम्म, सबके पास। दीपक भाई है? मोबाइल पे नहीं, नोटबुक पेन डायरी। <laughs> एक्चुअली उसमें क्या है, मोबाइल की नोटिंग ठीक है, डायरी मोबाइल तो कोलैप्स हो जाएगा, हमारी सारी लिखत चली जाएगी। और जब डायरी में लिखते हैं तो पुरानी, आज भी हम लोग लिखत वाला पढ़ते हैं तो हमको कितना अच्छा लगता है, हमने पुराना जो लिखा है। इसलिए डायरी, फिजिकल डायरी होनी चाहिए। नहीं, हम तो रखा है, अभी तक हमने रखा हुआ है स्टार्टिंग से, जो डायरी जहाँ जहाँ नो, नोट किया है तो हमने तो रखा हुआ है, हम नहीं फेंक देते। हम्म, तो बाबा कहते हैं अच्छा ये सब बातें बुद्धि में धारण करनी है। चार्ट भी लिखते लिखते क्या हो जाता है, थक जाते हैं। देखो कोई चार्ट लिखते लिखते थके, बोला क्या है वही चार्ट है फिर के। हाँ हाँ, इसमें तो लिखना भी नहीं होता है। कई बच्चे थक गए होंगे, देखो लास्ट टाइम बोला था बच्चे चार्ट लिखो, और ये थक जाते हैं। तुम बच्चों को इसमें हम तो फिर भी रोज की नवीनता होती है, अदरवाइज तो चार्ट मतलब क्या, एक स्टैंडर्ड होता है, अमृत वेला किया, ये किया, वो क्रोध किया नहीं, दुख दिया नहीं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, टिक मार्क करते जाओ। यहाँ तो फिर भी नवीनता है, फिर भी कोई थक गए होंगे, संकल्प आया होगा क्या है चार्ट भरना,
सूरज भाई।
हाँ तो उससे थक गए, तो फिर वही वही लिखना होता है, फिर तो नहीं लिखो ना, क्या है। तुम बच्चों को पॉइंट्स लिखनी चाहिए, बहुत महीन महीन पॉइंट्स है जो सब तुम कभी याद नहीं कर सकेंगे, खिसक जाएगी, फिर पछताएंगे कि ये पॉइंट तो हम भूल गए। सबका यह हाल होता है, भूलते बहुत है, फिर दूसरे दिन याद पड़ेगा। बच्चों को अपनी उन्नति के लिए ख्याल करना है। बाबा जानते हैं कोई विरले यथार्थ रीति कोई विरले है। रिंकू बहन नोटबुक पेन, बाबा कहते कोई विरले है। आज किसको विरले बोला?
किसको विरले बोला?
जो यथार्थ रीति बाप को याद करते हैं।
विरले, अभी अभी बात।
जो पॉइंट्स
जो पॉइंट्स लिखते हैं।
डायरी डायरी लिखते हैं रोज।
जो पॉइंट्स लिखते हैं।
डायरी में रोज लिखते हैं।
हम्म, जो पॉइंट्स, हाँ, इसमें तो विरले है। जो भी वीडियो वाले हैं वो तो विरले है। अब ऑडियो वाले हमें मैसेज दे, मैसेज दे तो फिर पता चलेगा कि भाई हाँ हम लिखते हैं, हमको निश्चय आएगा जो ऑडियो वाले हैं। तो बाबा कहते हैं, बाबा जानते हैं कोई विरले यथार्थ रीति लिखते होंगे। बाबा व्यापारी भी है ना, वह है विनाशी रत्नों के व्यापारी, यह है ज्ञान रत्नों के। योग में ही बहुत बच्चे फेल होते हैं। एक्यूरेट याद में कोई घंटा डेढ़ भी मुश्किल रह सकते हैं। आठ घंटा तो पुरुषार्थ करना है, तुम बच्चों को शरीर निर्वाह भी करना है। एक्यूरेट याद बाबा की, यही तो योग बल है खाली, केवल बाबा एक्चुअल याद। बाबा ने आशिक माशुक का भी मिसाल दिया है, बैठे बैठे याद किया और झट सामने आ जाते हैं। यह भी एक साक्षात्कार है, वो उनको याद करते, वो उनको याद करते। यहाँ तो फिर एक है माशुक, तुम सब हो आशिक। वह सलोना माशुक तो सदैव गोरा है, एवर प्योर। बाप कहते हैं मैं मुसाफिर सदैव खूबसूरत हूँ, तुमको भी खूबसूरत बनाता हूँ। इन देवताओं की नेचुरल ब्यूटी है ना, यहाँ तो देखो कैसे कैसे फैशन करते हैं। पिछले बार भी याद किया बाबा ने, वापस याद। <laughs> बच्चे कैसे कैसे भिन्न भिन्न ड्रेस पहनते हैं, और वहां तो वहां की ब्यूटी कैसी है, एक रस नेचुरल ब्यूटी रहती है।
नेचुरल।
सिर्फ नेचुरल नहीं, एक रस नेचुरल ब्यूटी, एक जैसा। मतलब ऐसा नहीं कि आज थोड़ा बुजुर्ग है वो है, नेचुरल। नेचुरल रहना बहुत अच्छा पुरुषार्थ है। पुरुषार्थ क्या, ये एक नेचर होनी चाहिए। शरीर के लिए भी नेचुरल हो, कोई भी तरह से ऊपर का। और वैसे भी हम बेसिक स्ट्रक्चर तो चेंज कर ही नहीं सकते ना, देखा जाए तो। तो जो है जैसा है, नेचुरल। और ये हम लोगों को भी वैसी देखने की आदत होती है। कोई के बाल सफेद है, चलो तो ठीक है ना, आदत हमको तो पता ही है कि मेरे सफेद है, हमको लगता है लोगों को नहीं पता चलना चाहिए। भाई उन वो भी देखते देखते उनको भी ठीक लगेगा, जिनका सफेद है उनका सफेद, मतलब क्या प्रॉब्लम है। उनकी भी तो आदत पड़ा है ना हम, कि उनको भी हमें वैसे नेचुरल देखने की आदत हो।
तो ये एक नेचर होनी चाहिए हमारी कि बहुत टाइम, एनर्जी, मनी वेस्ट होता है नेचुरल नहीं होने के कारण।
को नहीं है। हम खुद को।
तो बाबा कहते हैं सत्युग की तैयारी करनी ना, एक रस नेचुरल ब्यूटी रहती है, जैसा है और जैसा है वैसे अच्छा लगता है। कोई सपोज बहुत स्मार्ट नहीं है, लेकिन हमें वो देखते देखते वो अच्छा लगता है कि नहीं अच्छा लगता है? इस घर में कोई स्मार्ट नहीं है तो हमको देखना का दिल नहीं करता, ऐसा होता है? Actually in the long run क्या अच्छा लगता है? लोग नेचर अच्छा लगता है। काला है गोरा है मैटर नहीं करता है, बाल ऐसे है बाल वैसे है मैटर नहीं करता है। तो हमें वो निश्चय हो कि नहीं मुझे नेचुरल रहना है, ये सब नहीं करना है मुझे, मुझे लोगों को आदत पड़ानी है कि ये मैं जो हूं ना वैसा ही दिखाई दे। बस अपना, अपनी करेज चाहिए इसमें नेचुरल रहने के लिए। तो ऐसी दुनिया में अब से तुम जाते हो। बाप कहते हैं मैं पुराने पतित देश पतित शरीर में आता हूँ, यहाँ पावन शरीर है नहीं। बाप कहते मैं इनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश कर प्रवृत्ति मार्ग की स्थापना करता हूँ। आगे चल तुम सर्विसेबल बनते जाएंगे, पुरुषार्थ करेंगे फिर समझेंगे आगे भी ऐसा पुरुषार्थ किया था अब कर रहे हैं। पुरुषार्थ बिगड़ तो कुछ मिल न सके। तुम जानते हो नर से नारायण बनने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। नई दुनिया की राजधानी थी, अब नहीं है, फिर होगी। आयरन एज के बाद फिर गोल्डन एज जरूर होगा। राजधानी स्थापन होनी ही है, कल्प पहले मुआफिक। अच्छा, मीठे मीठे सिके लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते या प्यार Good morning Baba.
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, good morning.
Thank you Baba, thank you.
अच्छा, पहला पॉइंट है सरेंडर के साथ निश्चय बुद्धि बनना है। कोई भी छीछी काम न हो, अंदर कोई भी अवगुण न रहे, तब अच्छा पद मिल सकता है। अंदर कोई भी अवगुण न रहे तब अच्छा पद मिल सकता है। दूसरा है ज्ञान रत्नों का व्यापार करने के लिए बाबा जो अच्छी अच्छी पॉइंट सुनाते हैं उन्हें नोट करना है। ज्ञान रत्नों का व्यापार करने के लिए बाबा जो अच्छी अच्छी पॉइंट सुनाते हैं उन्हें नोट करना है, फिर उन्हें याद करके दूसरों को सुनाना है।
फिर उन्हें याद करके दूसरों को सुनाना है। सदा अपनी उन्नति का ख्याल करना है, सदा अपनी उन्नति का ख्याल करना है। वरदान है वायरलेस सेट द्वारा विनाश काल में अंतिम डायरेक्शंस को कैच करने वाले वाइसलेस भव। वायरलेस सेट में, वायरलेस सेट द्वारा विनाश काल में अंतिम डायरेक्शंस को कैच करने वाले वाइसलेस भव। बहुत पावरफुल है आज का वरदान। विनाश के समय अंतिम डायरेक्शंस को कैच करने के लिए वाइसलेस बुद्धि चाहिए। जैसे वे लोग वायरलेस सेट द्वारा एक दूसरे तक आवाज पहुंचाते हैं। यहाँ है वायरलेस, उनका वायरलेस है, अभी तो खैर सबके पास वायरलेस है, तो यहाँ है वायरलेस और वहाँ है, यहाँ है वायरलेस की वाइ, वाइस, यहाँ है वाइसलेस की वायरलेस। इस वायरलेस द्वारा आपको आवाज आएगा कि इस सेफ स्थान पर पहुंच जाओ। मिलिट्री वालों को तो बहुत जरूरी है वायरलेस, तो वाइसलेस बुद्धि बहुत जरूरी है रूहानी मिलिट्री को। जो बच्चे बाप की याद में रहने वाले वाइसलेस है, जिन्हें अशरीरी बनने का अभ्यास है, वे विनाश में विनाश नहीं होंगे। देखो नोट करें, वे विनाश में विनाश नहीं होंगे, लेकिन स्वेच्छा से शरीर छोड़ेंगे। पावरफुल वरदान है, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। तो वाइसलेस बुद्धि, वाइसलेस वायरलेस सेट मतलब वाइसलेस बुद्धि, और फिर नेक्स्ट वायरलेस वाइसलेस बुद्धि में टचिंग आएगी कि इस सेफ स्थान पर पहुंच जाओ, सेकंड, थर्ड, और जो बाबा की याद में रहेंगे वे विनाश में विनाश के कारण शरीर नहीं छोड़ेंगे, स्वेच्छा से शरीर छोड़ेंगे। विनाश की बात चीजें हमें ऐसे नहीं करेगी, लेकिन उसके लिए बाबा की याद चाहिए। कितनी वाई, अच्छा वाइसलेस बुद्धि क्या है वो आज के फरिश्ता डे है ना आज का, उसमें हम देखेंगे किसको कहेंगे वाइसलेस। मुझे कल बाबा के वो महावाक्य सुने तो बहुत टच हुआ। सुनते हैं आज। स्लोगन है, योग को किनारे कर कर्म में बिजी होना यही अलबेलापन है। देखा बाबा, हम, हम बाबा को पता है हम सभी पुरुषार्थ कर्म और योग का करें। योग को किनारे कर कर्म में बिजी हो जाना, यही अलबेलापन है, मतलब कर्म में योग का इंटीग्रेशन सभी कर ही रहे हैं। अच्छा, ये अव्यक्त इशारे है, तो तीन ही बचे हैं।
दीदी स्वमान।
मोह का बीज, हाँ स्वमान यही है, वाइसलेस, हम्म, अंतिम डायरेक्शन को कैच करने वाली वाइसलेस आत्मा। मैं वाइसलेस आत्मा क्या, मैं वाइसलेस हूँ। <laughs> तो इसमें तीन बातें का पूरा बुद्धि में रहे। एक तो वायरलेस मतलब ही वाइसलेस, दूसरा है बाबा की याद इमीडिएटली उस आत्मा को टच होगा कि यहाँ जाओ सेफ है, और तीसरा है स्वेच्छा से शरीर छोड़ेंगे, ऐसे नहीं जबरदस्ती, लेकिन स्वेच्छा से। अच्छा, मोह का बीज है संबंध। जब बीज कोई कट कर दिया तो बिना बीज के वृक्ष कैसे पैदा होगा? अगर अभी तक होता है तो सिद्ध है कुछ तोड़ा है कुछ जोड़ा है, दो तरफ है, उन्हें मंजिल नहीं मिल सकती। शिकायत नहीं करो कि क्या करे, बंधन है कटता नहीं। जहां मोह नष्ट हो गया तो स्मृति स्वरूप स्वतः हो जाएंगे, फिर कटता नहीं मिटता नहीं, ये भाषा खत्म हो, सर्व प्राप्ति स्वरूप हो जाएंगे। मोह का बीज है संबंध। तो अगर मोह ही नहीं, मतलब संबंधों का बीज मोह है, मोह ही नहीं तो संबंध नहीं, तो संबंध कटता नहीं है, ऐसा ये फीलिंग ये नहीं आएगा, कंप्लेन नहीं रहेगी, क्या करे ये बंधन है। मोह के जो बंधन होते हैं ना, वो बहुत बड़े बंधन होते हैं, मन के बंधन। एक्चुअल बंधन इतने नहीं होते जितना मोह के कारण होता है। अच्छा, आज।